अगर आप यहाँ पे एक part time freelance की job डून रहे हो जहाँ पे आपको एक fix payment मिले and थोड़ा से ही time आप invest करो and यहाँ पे अच्छा काम करके अच्छा खाल सा एक freelance part time job जो है वो कर पाओ तो आज की वीडियो काफी साथ amazing होने वाली है because आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले है एक ऐसे freelance job के regarding जिसका google form हमें मिल चुक है जानी कि अगर आप apply करते हो तो selection के chances आपके 100% होने वाले है अगर आप eligible हो and बात करें सबसे पहले यह जो opportunity आई है यह एक ऐसी company की तरफ से आई है जो की काफी famous company है आपने सुना होगा chig company के बारे में check company के regarding hire कर रही है एक direction educator की company है जो की hire कर रहे है chig company के regarding freelancers को जिसमें आप लोगों का role जो है वो क्या रहने वाला है किस देखेगी क्या responsibility रहेगी उसके बार में हम लोग बात करते हैं सबसे पहले आपका designation रहेगा creation and quality experts freelancers की एक job होने वाली है जहाँ पर आपको payout रहेगा 50 rupees से 115 rupees depend करता आपके particular subjects के ऊपर यानि आपने अगर यहाँ पर minimum graduation कर रख है and आपको अपने subjects की good knowledge है तो आप यहाँ पर eligible रहने वाले हो अगर past experience है तो आपको preference मिल जाएगी but अगर आप यहाँ पर कोई past experience नहीं भी रखते हो content creation से regarding तो भी आप यहाँ पर apply कर सकते हो कोई दिक्कत की बात नहीं होने वाली so कोन-कोन से eligible रहने वाले हैं लोग जिन्होंने minimum graduation कर रख है वो यहाँ पर eligible रहेंगे but आपके जो subjects हैं जिनके regarding आपको knowledge चाहिए ताकि आप उनके regarding यहाँ पर क्या काम करोगे वो देख लेते हैं तो आपको क्या करना होता है आपको answers provide करने होते हैं questions के in company के portal के उपर then आपको minimum एक दिन के अंदर 10 questions जो है minimum उनको complete करना है and यहाँ पर work timing जो है only night shift में रहने वाला है इस पर इन्होंने बताया नहीं है कितने hours आपको minimum देने होते हैं तो freelance है तो minimum hours वैसा कुछ नहीं रहेगा totally आपड़ी depend करता है तो आपको यहाँ पर subject की knowledge जो है minimum यहाँ पर होनी चाहिए यह requirement है कौन से subjects हैं जो यहाँ पर legible हैं तो आपका accounting है advanced math है, advanced physics, anatomy and psychology, biology, calculus, chemical engineering, chemistry, civil engineering, computer science, economics, electrical engineering, finance, mechanical engineering, उसके बाद nursing, उसके बाद operational management, then afterwards physics है, statistics and probability and other maths तो यह सब चीज़े subjects यहाँ पर रहने वाली हैं तो अगर आपकी in subjects में पकड़ अच्छी है तो definitely आप यहाँ पर apply करो selection के chances काफी अच्छे होने वाले हैं और आपको payment भी यहाँ पर 50 रुपीज से फिर 115 रुपीज के between मिल जाएगा per question के उपर तो काफी अच्छा payment आपको मिलने वाला है then इन्होंने मांगा हुए कि आपको google sheets, google drive, word documents, math type इन सब का knowledge होना चाहिए and आपके पास laptop या desktop with internet connection यह आपके पास होना चाहिए यानि कि आपके पास laptop अपना खुद को होना चाहिए company provide नहीं करेगी as यह freelance की job है तो अगर आप यहां पे interested हो तो आपको बस एक google form यहां पे fill करना है जिसकी उपर आपका selection based करता है तो आपको सबसे पहले अपना नाम डालना है अपना email id, आपका phone number, आपका highest qualification then आपके core subjects कोन से हैं वो आपके यहां पे choose करना है आप अपने accordingly choose कर सकते हो then आपके secondary subject कोन से हैं वो आपको यहां पे choose करना है then available time आपको बताना है night shift में आप कोन से time पे available हो then आपको resume अपना upload करना है जब resume अपना upload करोगे तो form आपका submit हो जाएगा then उसके बाद आपके CV के basis पे और आपके details के basis पे यह लोग आपको shortlist करेंगे and जो लोग shortlist होंगे उन लोगों को इनके HR की तरफ से contact आएगा और HR जो आपको contact करेगी उनका नाम है यहाँ पे Cynthia पाथक तो अगर आप इनसे directly contact करना चाहते हो LinkedIn के through इनका LinkedIn का handle का link भी मैंने आपको description में दिया हुआ और Google form का link भी description में दिया है ताकि आप अगर interested हो इस profile के अंदर इस job के लिए तो आप यहाँ पे apply कर पाऊ and selection ले पाऊ तो दोस्तों I hope आपको सब details यहाँ पे clear हो चुकी होंगी किस तरीके की job है क्या opportunity है क्या payment रहेगा कौन लोग apply कर सकते हैं बट अगर still आपको कुछ भी doubt है तो comment box खोला हुआ है वहाँ पे comment करके बता सकते हो I will try my best कि आपके जो भी doubts हैं वो मैं सब clear कर दू बाकी हम मिलेंगे आपसे कल एक new video में एक नई updates के साथ तब तक लिए दोस्तों goodbye बट अगर आपने अभी जाख हमारा YouTube चैनल तो goodbye